जूते बनाने वाली लिबर्टी के मैनेजमेंट में हड़कंप, कंपनी ने लिया यह बड़ा फैसला। जूते बनाने वाली कंपनी liberty Shoes ने अपने कार्यकारी निदेशक आदेश कुमार गुप्ता को निदेशक मंडल बोर्ड से हटा दिया है। राष्ट्रीय कंपनी विधि न्यायाधिकरण ने एक याचिका दायर करने के लिए कुछ छूट देने की अपील करने वाली गुप्ता की याचिका खारिज कर दी थी, जिसके बाद यह कदम उठाया गया। Liberty Shoes ने शेयर बाजार को यह जानकारी दी। क्या कहा कंपनी ने? Liberty Shoes ने बताया कि गुप्ता के पास कुछ अन्य शेयरधारकों के साथ कंपनी की पाँच दशमलव आठ तीन प्रतिशत हिस्सेदारी है। उन्होंने कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 244 के तहत एक आवेदन कर उत्पीड़न और कुप्रबंधन का आरोप लगाते हुए याचिका दायर करने के लिए कुछ छूट की अपील की थी। उत्पीड़न और कुप्रबंधन का आरोप लगाते हुए धारा 241 के तहत दायर की जाने वाली इस याचिका के लिए कंपनी की चुकता शेयर पूंजी के कम से कम दसवें हिस्से का समर्थन जरूरी है। हालांकि एनसीएलटी विशेष परिस्थितियों में इस जरूरत से छूट दे सकता है। Liberty Shoes ने शेयर बाजार को बताया कि गुप्ता ने इस छूट की अपील करते हुए एनसीएलटी के पास आवेदन किया था, जिसे 20 नवंबर 2023 को खारिज कर दिया गया। दो स्वतंत्र निदेशकों की नियुक्ति है। इससे पहले एनसीएलटी ने liberty Shoes की वार्षिक आम बैठक को हरी झंडी दे दी थी। हालांकि न्यायाधिकरण ने कहा कि बैठक में लिए गए फैसलों पर अगले निर्देश तक कार्रवाई नहीं की जाएगी। बैठक में शेयरधारकों से गुप्ता को कंपनी के कार्यकारी निदेशक पद से हटाने का फैसला किया। एनसीएलटी के निर्देश के कारण इसे फिलहाल लागू नहीं किया गया है। Liberty Shoes ने दो स्वतंत्र निदेशकों की नियुक्ति भी की है। शेयर का हाल liberty Shoes के शेयर की बात करें तो यह दो सौ बयासी दशमलव छह पाँच रुपये पर है। बुधवार को यह शेयर एक दिन पहले के मुकाबले शून्य दशमलव दो तीन परसेंट की तेजी के साथ बंद हुआ। बता दें कि शेयर का बावन वीक हाई चार सौ सात दशमलव सात पाँच रुपये है। शेयर का यह भाव पिछले साल नवंबर महीने में था।